तो दोस्तों, आज हम बनाने वाले हैं एकदम झटपट से बनने वाला नए तरीके का नाश्ता जो आप झटपट बना सकते हैं। मतलब मेहमान आए या फिर बच्चों की एकदम से डिमांड हो, तब आप इसे झटपट बना सकते हैं, वो भी केवल पाँच मिनटों में। तो चलिए इसको बनाना हम जल्दी से शुरू करते हैं। तो इस झटपट सी recipe के लिए मैंने यहाँ पे तीन बड़े आलू ले लिए हैं। ध्यान रहे इनका साइज़ थोड़ा सा बड़ा होना चाहिए इन आलूओं का, तभी इसमें ना मज़ा आएगा। तो बस इसको मैंने अच्छे से धो लिया है और अब मैं इसको अच्छे से पील कर लेती हूँ, यानी कि इसके सारे छिलके मैंने निकाल लिए हैं। तो यहाँ पे मैंने इसी तरीके से सारे आलू के छिलके निकाल दिए, उनको पानी में डुबो के इसलिए रखा है ताकि वो काले ना हो पाएँ। तो चलिए अब एक आलू लेते हैं और इसका अब हम बनाते हैं एक नए तरीके का नाश्ता। तो इसके लिए एक आलू को आपको इस तरीके से काटना है कि वो चारों तरफ से एकदम सपाट हो जाए, एकदम एक जैसा हो जाए, बिल्कुल ना उबड़ खाबड़ ना रहे। इसलिए मैंने चारों तरफ से इसको कुछ इस तरीके से कट कर लिया है। ये देखिए अभी इसकी एजेस ना यहाँ से थोड़ी वैसी हैं। अब ये देखिए चारों तरफ से एकदम फ्लैट हो जाएगा, सपाट हो जाएगा और कुछ इस तरीके से हमारे पास क्यूब निकल के आएगा। तो इसी तरीके से बाकी आलूओं का भी आपको क्यूब बना लेना है और पानी में इसको डुबो के रखें क्योंकि ये काले पड़ जाते हैं ना आलू, इसीलिए। तो बस अब हम एक लेते हैं और इसका अच्छा सा डिज़ाइन बना लेते हैं। डिज़ाइन बनाने के लिए मैंने यहाँ पे पेन का इस्तेमाल किया है। एक जैसे पेन लीजिए, मतलब एक जैसी मोटाई वाले आपको पेन लेने हैं और दोनों एंड्स पे आपको इस तरीके से इसको रखना है। अब चाकू की मदद से हम उतना काटेंगे कि हम पेन तक पहुँच जाएं, मतलब पेन के निशान तक, क्योंकि अगर पेन नहीं लगाएंगे ना तो बिल्कुल अच्छे से कट जाएगा, वो हमें नहीं करना है। हमें एक फ्लावर जैसी शेप देनी है इसको, इसीलिए हम पेन का इस्तेमाल कर रहे हैं ताकि नीचे तक ना कटे, बस एक एंड तक ही कट पाए। तो अब हम क्या करेंगे, उसका दूसरा साइड इस तरीके से देखिए हो गए ना कट्स। अब हम दूसरी साइड में इसको कट करेंगे ताकि इसका ना फ्लावर जैसा लुक आ सके, मतलब फ्लावर के जो पेटल्स होते हैं ना ऐसा लुक आए। इसके लिए अब हम यहाँ पे भी कट्स लगा लेते हैं। तो चार पाँच आपके अकॉर्डिंग जितने आप बना सकें उतने यहाँ पे कट्स लगा लें। तो ये देखिए यहाँ पे छोटे छोटे चकोर चकोर से इस तरीके से कट्स बन चुके हैं। अब इनको क्या करना है, इसे नमक वाले पानी में आपको डालना होगा और भिगोना पड़ेगा करीबन 10 से 15 मिनट तक के लिए। तो यह नमक मैंने अच्छे से घोल लिया है पानी में और अब मैं ये जो फ्लावर्स हमने कट करे ना वो मैं इसमें डाल देती हूँ। तो बस जब आप 15 मिनट हो जाएंगे ना तब आप देखेंगे फ्लावर्स ना अपने आप ही अलग होना शुरू हो जाएंगे और जो आलू है वो थोड़ा सा नरम हो चुका होगा। तो बस अब हम ले चलते हैं इसे आगे प्रोसेस करने। तो यहाँ पे मैंने मैदा ले ली है, ये प्लेन मैदा है और यहाँ पे अब मैं थोड़ी सीजनिंग कर देती हूँ नमक के साथ। तो बहुत ही हल्का सा मैंने नमक डाला है एक चुटकी और इसको मैं अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ।
तो हमें यहाँ पे पानी का इस्तेमाल नहीं करना है, हम इसको ऐसे ही डिप करेंगे। तो ध्यान रहे ये जो फ्लावर्स हैं मैंने पानी से निकाल लिया है और अब मैं इसको इसमें कोट कर लेती हूँ। और जो हमने अंदर कट्स बनाए थे ना, उसमें भी आप इस तरीके से मैदा को अच्छे से कोट कर लें। इससे क्या होगा, मैदा की अच्छी सी कोटिंग हो जाएगी और जब ये नाश्ता बनके तैयार होगा ना, तो बहुत ज़्यादा क्रिस्पी होगा। एकदम फ्रेंच फ्राइज़ का नया लुक कह लीजिए इसको। ये वही वाला फ्रेंच फ्राइज़ है जो हम बनाते हैं, लेकिन ये बिल्कुल अलग तरीके का है, जो बच्चों को, बड़ों को, सबको बहुत पसंद आता है। तो ये लीजिए, मैंने यहाँ पे सारे बना लिए हैं, थोड़े से इसके फ्लावर पेटल्स खोल भी लिए हैं। और अब हम इसको ले चलते हैं सीधा गर्मा गर्म कढ़ाई में, लेकिन कढ़ाई ना बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होनी चाहिए, मतलब तेल बहुत ज़्यादा नहीं होना चाहिए गर्म, मीडियम फ्लेम का गर्म होना चाहिए। और इसको अब हम इसको फ्राई करते रहेंगे। तो ये देखिए, एक तरफ मैंने रख दिया है और ना फ्लावर वाली शेप मैंने पहले नीचे करी थी ताकि वो फ्राई हो जाएँ और ना थोड़े से खुल भी जाएँ। तो ये देखिए आराम से ना खुल भी गए, फ्राई होते गए और एकदम से खुलते चले गए। तो बस इसको अलट पलट के आपको 10 मिनट तक पकाना है और ये हमारे एकदम नए स्टाइल के फ्लावर वाले फ्रेंच फ्राइज़ तैयार हो जाएँगे। यानी कि आलू का करारा वाला नाश्ता ना एकदम झटपट तैयार हो गया। तो ये लीजिए, हमारा तो नाश्ता तैयार भी हो गया है। अब आप इसे सॉस के साथ या चिली गार्लिक जो सॉस होती है वैसी सॉस के साथ भी सर्व कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे ऊपर से हल्की सी नमक की सीजनिंग दे के उसमें थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डाला है और आप चाहें ना इस पर पेरी पेरी मसाला भी डाल सकते हैं, बहुत यम्मी लगता है। तो बस इसमें ऊपर से हल्का सा हरा धनिया डाल दिया है और ये हमारा तैयार हो गया बढ़िया से झटपट करारा सा नाश्ता। अब मैं आपको दिखाती हूँ इसके अंदर देखिए अच्छे से पक गया है, ऐसा नहीं कि कच्चा रह गया है, बहुत अच्छे से पक गया है आलू भी और ये एकदम फ्रेंच फ्राइज़ जैसा ना टेस्ट देता है। तो ये recipe कैसी लगी मुझे ज़रूर बताएँ। Thank you.